NATIONAL SEED CORPORATION. जी हाँ दोस्तों, NATIONAL SEED CORPORATION में assistant, management trainee, senior trainee, diploma trainee, trainee, trainee mate in various disciplines, इन सारे पदों पर भर्तियाँ निकली हुई हैं। तो दोस्तों अगर आप इन सब की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है। और हाँ, सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने सारे दोस्तों में शेयर कर दीजिए। अगर दोस्तों आप हमारे Instagram पेज को फॉलो करना चाहते हैं तो आप हमें सर्च कर सकते हैं at the rate agrihindustan, जहाँ पे आपको वेरियस न्यू अपडेट्स मिलते रहेंगे। तो दोस्तों चलते हैं आज के इस वीडियो सेशन में। सब
सबसे पहले हम सीड की डेफिनेशन के बारे में देखते हैं। तो it is defined as matured ripened ovule comprising living embryo embedded in the supporting food storage tissue with a protective coat. यानी जो सीड होती है वह एक मैच्योर्ड राइपेंड ओव्यूल होती है जिसमें एक लिविंग एम्ब्रियो पाया जाता है, वो भी प्रोटेक्टिव कोट के साथ सपोर्टिंग फूड स्टोरेज टिश्यू भी पाई जाती है। लेकिन दोस्तों अब यहाँ पे देखते हैं हम कि जो parts of a seed with functions, यानी सीड के कौन-कौन से पार्ट हैं और उनके क्या-क्या फंक्शन हैं। सबसे पहले हम देखेंगे मोनोकॉट सीड में endosperm, seed coat and embryo, ये तीन पार्ट दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे जो आपको ये पार्ट दिख रहा है यह एक इंडोस्पर्म का पार्ट है और इंडोस्पर्म का जो वर्क होता है स्टोर्स एंड रिजर्व फूड, यानी फूड को वो स्टोर करके रखता है इंडोस्पर्म। एंड नेक्स्ट है दूसरा पार्ट है, ये जो येलो कलर का आपको दिख रहा है यह सीड कोट है। सीड कोट के दो पार्ट बनते हैं, टेस्टा और टेगमेन। लेकिन जो सीड कोट का काम होता है वो है प्रोटेक्ट्स द सीड, यानी सीड की रक्षा करना। और इसके कौन-कौन से दो पार्ट हो गए, टेस्टा और टेगमेन, ये दो पार्ट होते हैं सीड कोट के। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि टेस्टा और टेगमेन किसके पार्ट हैं, तो सीड कोट के। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट जो सीड का पार्ट है वो है प्लीमूल। प्लीमूल से दोस्तों सूट का ग्रोथ होता है और यहाँ पे आपको दिख भी रहा है कि ये सूट में डेवलप होगी प्लीमूल से। एंड नेक्स्ट है एपिकोटाइल, फिर दूसरा है hypocotyl and radicle. And radicle is very important because radicle के द्वारा ही रूट का डेवलपमेंट होता है। यह भी एक क्वेश्चन बनता है कि रेडिकल के द्वारा कौन सा पार्ट बनता है, तो रेडिकल के द्वारा रूट बनता है। नेक्स्ट है कॉटिलीडन। एंड एम्ब्रियो का क्या काम है, एम्ब्रियो का जो काम है वो है develops into a new plant, यानी एम्ब्रियो ही एक नए पौधे में डेवलप होता है। तो दोस्तों मोनोकॉट में हो गया ये कॉर्न सीड एंड डाइकॉट में हो गया ये बीन सीड। ये भी पूछता है कि कौन-कौन सा, अ, सीड है या क्रॉप है, मोनोकॉट है और डाइकॉट है, ये एक क्वेश्चन बनता है। अब चलते हैं नेक्स्ट।
इसमें है दोस्तों the differences between seed and commercial grain are as below, यानी जो सीड और कमर्शियल ग्रेन के बीच में जो डिफरेंस है वो यहाँ पे दिया गया है, चार्ट वाइज है, आपके लिए इम्पोर्टेंट है आपके एग्जाम के विषय। तो सबसे पहले हम सीड के बारे में देखेंगे। Seed should be germinable and vigorous, यानी अगर हम सीड के गुण को देखते हैं कि जो ग्रेन है और सीड है उसमें क्या कमर्शियल डिफरेंस है, तो सबसे पहला जो पॉइंट है वह है seed should be germinable and vigorous, यानी सीड जो है जर्मिनेबल होना चाहिए और विगरस होना चाहिए, लेकिन ग्रेन में ऐसी कोई आवश्यकता नहीं होती है। दूसरा पॉइंट है seed should be physically and genetically pure, यानी सीड जो है वो फिजिकली और जेनेटिकली प्योर होना चाहिए, लेकिन ग्रेन में ऐसी कोई आवश्यकता नहीं होती कि वो जेनेटिकली प्योर हो या फिजिकली प्योर हो। एंड नेक्स्ट है point seed should satisfy all the quality norms, यानी सीड के जो क्वालिटी है वो सारे क्वालिटी को सेटिस्फाई करता हो तब वो सीड की कैटेगरी में आता है, लेकिन ग्रेन में ऐसी कोई आवश्यकता नहीं होती है। And next point is seed should be free from pest and diseases, seed जो है वो पेस्ट और डिजीजेस से फ्री होना चाहिए, उसमें कोई डिजीज़ और कोई पेस्ट न लगा हो तब वो सीड की कैटेगरी में आता है। लेकिन जो ग्रेन है उसमें इसकी कोई आवश्यकता नहीं है, हो सकता है डिजीज़ लगा भी हो और नहीं भी लगा हो, तो वो ग्रेन की श्रेणी में होता है। And next point is seed is the outcome of planned and specific programme. जी हाँ दोस्तों, तो सीड प्रोडक्शन जो होता है वह एक प्लान्ड एंड स्पेसिफिक प्रोग्राम के तहत होता है, इसलिए सीड जो है आउटकम है किसका, प्लान्ड एंड स्पेसिफिक प्रोग्राम का। लेकिन जो ग्रेन है हम ऐसे ही कल्टीवेशन करते हैं for grain purpose, eating purpose, तो इसमें ऐसी कोई आवश्यकता नहीं होती है। अब चलते हैं हम नेक्स्ट पार्ट पर। तो यहाँ पे आपको कुछ इम्पॉर्टेंट चीज़ दिए हैं, दिए गए हैं, जैसे the good quality seed should have the following characters, यानी गुड क्वालिटी सीड जो होता है उसके पास ये सारे कैरेक्टर्स होने चाहिए। अब इनमें क्या क्या है आप देख लीजिए। पहला है, पहला पॉइंट है genetic purity and uniformity and should conform to the standards of the particular cultivar, यानी जेनेटिकली प्योर होना चाहिए, यूनिफॉर्म होना चाहिए और जो उस पर्टिकुलर कल्टीवार का जो स्टैंडर्ड्स है उससे मिलता जुलता होना चाहिए, तब वह गुड क्वालिटी की सीड कहलाता है। नेक्स्ट पॉइंट है डिजीज़ फ्री, गुड क्वालिटी के सीड जो होते हैं वो डिजीज़ फ्री होते हैं। तीसरा है वाइबल सीड्स, यानी जीवित अवस्था में हो, उसमें जर, जीवितता उसकी बनी रहे तो वो वाइबल सीड्स की श्रेणी में आते हैं और गुड क्वालिटी सीड्स का ये एक करेक्टर है। नेक्स्ट पॉइंट है free from admixtures of other crop seeds, weeds and inert matters. तो दोस्तों जो सीड होते हैं गुड क्वालिटी के, उसमें ढेर सारे जो एडमिक्सचर्स होते हैं, इनर्ट मैटर होते हैं, उससे फ्री होना चाहिए, ठीक।
नेक्स्ट पॉइंट है acceptable uniformity with respect to size, shape and colour, यानी उसकी जो यूनिफॉर्मिटी है वो एक्सेप्टेबल हो उसके साइज, शेप और कलर के रिस्पेक्ट से, उसके व्यू से। अब चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट है, नेक्स्ट चार्ट है, यह है the difference between seed and crop production, यानी सीड प्रोडक्शन और क्रॉप प्रोडक्शन में क्या मेजर डिफरेंस है उसके बारे में हम यहाँ डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले हम देखते हैं सीड प्रोडक्शन। सीड प्रोडक्शन जो है basic seed, seed, basic seed should be from an authentic source, यानी जो सीड प्रोडक्शन के लिए हम सीड यूज़ करते हैं वो एक ऑथेंटिक सोर्स से लिया गया हो, तब वो सीड प्रोडक्शन के लिए यूज किया जाता है। लेकिन क्रॉप प्रोडक्शन में जो सीड होता है वो कोई भी सीड मटेरियल हम यूज कर सकते हैं, उसमें कोई ऑथेंटिक सोर्स की आवश्यकता नहीं होती है। नेक्स्ट पॉइंट कहता है seed plot should be selected carefully for better performance as per edaphic and environmental requirement, यानी जो सीड प्लॉट है उसको अगर हम सिलेक्ट करते हैं तो बहुत ही सावधानीपूर्वक सिलेक्ट करेंगे, क्योंकि जो वहाँ की इडेफिक और इन्वायरमेंटल रिक्वायरमेंट है उस सीड की, उसी के अनुसार ही हम वहाँ का सीड प्लॉट सिलेक्ट करेंगे। लेकिन ग्रेन जो है क्रॉप प्रोडक्शन, क्रॉप प्रोडक्शन में ऐसे कोई बात नहीं है कि हम, अ, उसकी इडेफिक और इन्वायरमेंटल रिक्वायरमेंट के अनुसार ही ग्रो करें, लेकिन ग्रो तो किया जाता है बट इसमें कोई वो स्पेसिफिक, अ, एरिया की आवश्यकता नहीं होती है, इसे हम कहीं भी ग्रो कर सकते हैं। And next point is needs isolation from other varieties. जी हाँ, अगर हम सीड प्रोडक्शन कर रहे हैं तो हमें आइसोलेशन डिस्टेंस की बहुत ही ज़्यादा आवश्यकता होती है, क्योंकि जो जेनेटिक जेनेटिक प्योरिटी है इसकी उसको बनाए रखता है आइसोलेशन डिस्टेंस। लेकिन जो क्रॉप प्रोडक्शन है इसमें आइसोलेशन डिस्टेंस उतनी ज़्यादा आवश्यकता नहीं होती है। And next point is in the seed production, seed production needs technical skill for maintenance of quality. तो दोस्तों जो सीड प्रोडक्शन है उसमें टेक्निकल स्किल की आवश्यकता होती है उसकी क्वालिटी को मेंटेन रखने के लिए, लेकिन जो क्रॉप प्रोडक्शन है इसमें स्पेसिफिक स्पेशल टेक्निकल स्किल की आवश्यकता नहीं होती है, इसमें ऐसे ही ग्रो कर लेते हैं। And next point is maintenance of genetic purity is important. तो जेनेटिक प्योरिटी को मेंटेन रखना सीड प्रोडक्शन के लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और यह आइसोलेशन डिस्टेंस के द्वारा भी मेंटेन किया जाता है और उसकी टेक्निकल स्किल को लगाकर उसकी जेनेटिक प्योरिटी को मेंटेन किया जाता है।
लेकिन क्रॉप प्रोडक्शन में जेनेटिक प्योरिटी की कोई आवश्यकता नहीं होती है, इसलिए इसमें जेनेटिक प्योरिटी बनी भी रहे तो भी कोई दिक्कत नहीं, नहीं बने रहे तो भी कोई दिक्कत नहीं होती है क्रॉप प्रोडक्शन में। लेकिन सीड प्रोडक्शन में हमारी जो जेनेटिक प्योरिटी है वो मेंटेन होनी चाहिए। And next point is roguing is compulsorily practised. तो दोस्तों रोगिंग मीन्स ऑफ टाइप की जो प्लांट्स होते हैं उसको रिमूव करना ही रोगिंग कहलाता है। तो ये कंपलसरी है सीड प्रोडक्शन में, लेकिन जो हमारा क्रॉप प्रोडक्शन है उसमें रोगिंग नॉट प्रैक्टिस, कोई आवश्यकता नहीं होती है। लेकिन सीड प्रोडक्शन में जो है harvesting should be done at physiological and harvestable maturity. तो हार्वेस्टिंग अगर हम सीड प्रोडक्शन के लिए जो क्रॉप ग्रो किए हैं अगर उसकी हार्वेस्टिंग हम कर रहे हैं तो वो फिजियोलॉजिकल या हार्वेस्टेबल मैच्योरिटी पे ही उसकी हार्वेस्टिंग हम करेंगे। लेकिन जो क्रॉप प्रोडक्शन है उसमें जो हम हार्वेस्टिंग करते हैं वो हार्वेस्टेड एट फील्ड मैच्योरिटी, यानी फील्ड में जब मैच्योरिटी हो जाती है तब उसको हम हार्वेस्ट करते हैं। यह एक क्वेश्चन बनता है कि क्रॉप प्रोडक्शन में हम क्रॉप को किस स्टेज पे हार्वेस्ट करते हैं, तो हमारा राइट आंसर होगा harvested at field maturity. And in the seed production we will harvest at the physiological और harvestable maturity. And next point is resultant seed should be vigorous and viable. तो जो सीड है वो विगरस और वाइबल होता है, लेकिन क्रॉप प्रोडक्शन में question of viability does not arise. Viability की कोई क्वेश्चन ही नहीं उठता यहाँ पर कि सीड वाइबल होगा क्रॉप प्रोडक्शन में। बट सीड प्रोडक्शन में हमारा जो सीड होगा वो विगरस और वाइबल होगा। And next point is importance is given to seed quality rather than the yield. यानी जो सीड प्रोडक्शन है उसमें जो इम्पोर्टेंस है वो सीड क्वालिटी पे दिया जाता है, जबकि यील्ड को छोड़कर, ठीक, उसमें यील्ड उतना नहीं देखा जाता, लेकिन सीड की जो क्वालिटी है, उसकी जेनेटिक प्योरिटी है, उसको मेंटेन रखना, इन सारी चीज़ों को ध्यान में रख के ये ज़्यादा आवश्यकता होती है, उसकी यील्ड उतनी आवश्यकता नहीं होती। लेकिन जो क्रॉप प्रोडक्शन है उसमें हमारा जो इम्पोर्टेंस है वो मोर यील्ड यानी अधिक से अधिक यील्ड लेने पर दिया जाता है। ठीक है दोस्तों, ये चार्ट आपको शायद कंफर्म हो गया होगा कि what is the difference between seed and crop production. अब चलते हैं नेक्स्ट चार्ट पर। हमारा जो नेक्स्ट चार्ट है दोस्तों यहाँ पे है वो there are two types of seed production, varietal and hybrid. तो दोस्तों इंडिया में जो दो मेजर सीड प्रोडक्शन टेक्निक है वो है varietal seed production and hybrid seed production.
तो अब चलते हैं, हम देखते हैं कि वैराइटल सीड प्रोडक्शन क्या होता है और हाइब्रिड सीड प्रोडक्शन क्या होता है और इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है। तो दोस्तों यहाँ पे है इट इज़ जो वैराइटल सीड प्रोडक्शन है यह है it is single parent multiplication, यानी जो वैराइटल सीड प्रोडक्शन होता है वो सिंगल पेरेंट मल्टीप्लिकेशन के द्वारा होता है, लेकिन जो हाइब्रिड सीड प्रोडक्शन होता है वो उसमें दो टू टू मेनी पेरेंट्स यानी दो या दो से अधिक पेरेंट्स की आवश्यकता होती है हाइब्रिड सीड प्रोडक्शन में। Next point is isolation distance requirement is less, यानी वैराइटल सीड प्रोडक्शन में जो हमारा आइसोलेशन डिस्टेंस है उसकी आवश्यकता बहुत ही कम पड़ती है, लेकिन जो हाइब्रिड सीड प्रोडक्शन है उसमें isolation distance requirement is more, इसकी आवश्यकता बहुत से ज़्यादा पड़ती है। नेक्स्ट पॉइंट है production is by open pollination, यानी वैराइटल सीड प्रोडक्शन में जो पॉलिनेशन होता है वो ओपन टाइप का होता है, लेकिन हाइब्रिड सीड प्रोडक्शन में वो managed and control pollination female, यानी उसको कंट्रोल तरीके से पॉलिनेशन किया जाता है बाय हैंड या इमेस्कुलेशन करके जो भी होता है ये सारी प्रोसेस उसके थ्रू पॉलिनेशन किया जाता है हाइब्रिड सीड प्रोडक्शन में। अब चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। नेक्स्ट पॉइंट पे हमारा है प्रोडक्शन टेक्निक, नहीं sorry, seed can be used continuously for three four five generations, यानी वैराइटल सीड प्रोडक्शन में हम सीड को लगातार तीन चार या पाँच जनरेशन तक भी यूज कर सकते हैं, लेकिन हाइब्रिड सीड प्रोडक्शन में seed has to be changed every time, यानी हर बार आपको सीड चेंज करके यूज़ करना पड़ेगा in the hybrid seed production. And next point is production technique is uniform या मल्टीप्लिकेशन, यानी जो मल्टीप्लिकेशन टेक्निक है वैराइटल सीड प्रोडक्शन का वो यूनिफॉर्म होना चाहिए, एक समान होना चाहिए, लेकिन हाइब्रिड सीड प्रोडक्शन में जो है टेक्निक डिफर विथ क्रॉप, यानी अकॉर्डिंग टू क्रॉप वहाँ पे टेक्निक डिफरेंट हो जाती है। अब चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। नेक्स्ट पॉइंट है वैराइटल सीड प्रोडक्शन में प्रोडक्शन केयर इज लेस, यानी जो प्रोडक्शन के लिए जो हम केयर करते हैं वो बहुत ही कम करते हैं, इसमें उतनी आवश्यकता नहीं पड़ती केयर की, लेकिन जब हम हाइब्रिड सीड प्रोडक्शन करेंगे तो उसमें केयर की बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है, उसकी देखभाल करना बहुत पड़ता है। एंड वैराइटल सीड प्रोडक्शन में एक पॉइंट कहता है कि यील्ड will be lower, यानी वैराइटल सीड प्रोडक्शन में यील्ड जो है हमेशा कम होती है, लेकिन हाइब्रिड सीड प्रोडक्शन में यील्ड will be higher, यानी हाइब्रिड सीड में यील्ड जो होती है वो हमेशा ज़्यादा होती है। Next point is the last point, profit is less, यानी वैराइटल सीड प्रोडक्शन में प्रॉफिट बहुत ही कम होता है और जो हाइब्रिड सीड प्रोडक्शन है इसमें प्रॉफिट जो है वो सबसे ज़्यादा होता है।
I hope कि आपको ये वाला चार्ट भी आपको समझ में आ गया हो। अब चलते हैं हम आज के नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चार्ट पर। तो ये है सीड रिप्लेसमेंट रेट। तो दोस्तों सबसे पहले देखते हैं सीड रिप्लेसमेंट रेट है क्या। तो यहाँ पे है seed replacement rate is the rate at which the farmers replace the seeds instead of using their own seeds. यानी सीड रिप्लेसमेंट रेट वो है जहाँ पे फार्मर्स जो है वो अपने सीड को replace the seeds instead of using their own seeds, ऐसा करने से वहाँ पे सीड रिप्लेसमेंट रेट बनता है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे हम seed replacement rate of selected crops 2005-6 का ये डाटा है। तो दोस्तों क्रॉप यहाँ पे दी हुई है और सीड रिप्लेसमेंट रेट यहाँ पे आपको दी हुई है, आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो जो इम्पोर्टेंट है मैं उसको बता दे रहा हूँ कि पैडी, पैडी का जो सीड रिप्लेसमेंट रेट है वो 17 होती है, 17% होती है। और इसमें ज़्यादा इम्पोर्टेंट है ग्राउंड नट, ग्राउंड नट का जो सीड रिप्लेसमेंट रेट है 5% होती है। सनफ्लावर का जो सीड रिप्लेसमेंट रेट होती है 50 होती है। सोयाबीन 20 होती है, 20%। एंड एक और याद कर लेना मिलेट्स का वो 7 होता है। बट आप इस स्क्रीनशॉट लेकर आप इन सबको लर्न कर लीजिए। चलते हैं हम नेक्स्ट पॉइंट पे। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है प्रिंसिपल्स ऑफ सीड स्टोरेज। तो दोस्तों what is the principle of seed storage. कभी-कभी क्वेश्चन में ऐसा करके पूछ देता है, चार ऑप्शन पांच ऑप्शन देता है और एक ऑप्शन गलत होता है उसमें, तो वही पूछता है कि कौन सा इसमें से सीड स्टोरेज का प्रिंसिपल नहीं है। तो आपको उसी व्यू से यहाँ पे आपको तैयारी करनी पड़ेगी। तो सबसे पहले देखते हैं कि ये पांच प्रिंसिपल्स हैं, कौन-कौन से हैं सीड स्टोरेज के। तो दोस्तों पहला पॉइंट है seed storage conditions should be dry and cool. तो सीड स्टोरेज कंडीशन जो होता है वहाँ पे ड्राई और कूल एरिया होना चाहिए। दूसरा पॉइंट है इफेक्टिव स्टोरेज पेस्ट कंट्रोल। तो इफेक्टिव स्टोरेज में पेस्ट कंट्रोल की भी आवश्यकता पड़ती है। दूसरा, तीसरा है proper sanitation and proper sanitation in seed stores, यानी वहाँ पे सैनिटाइजेशन भी किया जाना चाहिए सीड स्टोर्स की। फोर्थ पॉइंट कह रहा है before placing seeds into storage they should be dried to safe moisture limit, यानी सीड को स्टोरेज में रखने से पहले उसको उस सेफ मॉइस्चर लिमिट तक सुखाना चाहिए ताकि वहाँ पे उसकी, अ, जो स्टोरेज की क्षमता है वो बनी रहे, काफ़ी लंबे तम-, समय तक स्टोरेज हो सके। नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है कि फाइव पॉइंट है storing of high quality seed only that is well cleaned treated as well as high germination and vigour. तो स्टोरिंग क्वालिटी जो होती है सीड की वो well clean treated as well as high germination and vigour होना चाहिए। अब चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। हमारा जो आज का नेक्स्ट है ये चार्ट है। दोस्तों, ये वीडियो सिर्फ आपके लिए बनाया गया है जो लोग NATIONAL SEED CORPORATION के लिए विभिन्न पदों पर तैयारी कर रहे हैं, तो ये उनके लिए बनाया गया है। इसमें सारे चार्ट वाइज हमने वीडियो को कन्वर्ट किया है ताकि आपको याद करने में आसानी हो। तो चलते हैं। Seed moisture content percent with storage life, यानी अगर जो सीड है अगर उसमें इतना मॉइस्चर परसेंट रहेगा तो इसकी स्टोरेज लाइफ इतनी ईयर होगी। तो यहाँ पे देखते हैं क्या क्या है। अगर सीड में मॉइस्चर 11 से 13 प्रतिशत है तो जो स्टोरेज लाइफ है वो हाफ ईयर होगी, यानी six month, one by two year. अगर 11 to 13 percent seed moisture रहेगा तो। अगर यहीं पे 10 से 12 प्रतिशत, ten to twelve percent moisture content in seed, then the storage life will be 1 year, and 9 to 11% of moisture content in seed, then the storage life of seed will be 2 years, and 8 to 10% moisture content in seed, then the storage life of seed will be 4 years. ये सारे हो गए आपके दो, दो चार चार पर चार वो दिया है सीड मॉइस्चर कंटेंट और उसके बाद स्टोरेज लाइफ दिया है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि जो safe moisture content for sealed storage है वो है फोर टू एट परसेंट। कितना है? Four to eight percent safe moisture content for sealed storage. Sealed storage के लिए जो सेफ मॉइस्चर कंटेंट होता है वो होता है 4 से 8 प्रतिशत। अब चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। हमारा आज का नेक्स्ट है चार्ट है, इसमें दिया हुआ है stages and segments of seed storage, यानी सीड स्टोरेज के कौन-कौन से स्टेज हैं और कौन-कौन से सेगमेंट हैं। तो यहाँ पे पहला है, टोटल 5 स्टेजेस हैं, 5 सेगमेंट्स हैं। पहला है पोस्ट मैच्योरेशन या प्री हार्वेस्ट सेगमेंट। तो पोस्ट मैच्योरेशन या प्री हार्वेस्ट सेगमेंट कब होगा, यहाँ पे इसको डिस्क्राइब किया गया है। Period from physiological maturity to harvest, यानी फिजियोलॉजिकल मैच्योरिटी से लेकर हार्वेस्ट तक जो पीरियड होता है वो पोस्ट मैच्योरेशन या प्री हार्वेस्ट सेगमेंट कहलाता है। दूसरा है बल्क सीड सेगमेंट। तो period from harvest to packaging, bulk seed in aeration, drying bins, surge bins etc, यानी जो हार्वेस्टिंग से पैकेजिंग तक का जो पीरियड है वो बल्क सीड सेगमेंट कहलाता है। ये दूसरा स्टेज है। तीसरा स्टेज आता है packaged seed segment. Packaged seed segment, तो इसका जो पीरियड होता है from packaging to distribution, packaging से लेकर डिस्ट्रीब्यूशन तक जो पीरियड होता है सीड का वो क्या कहलाता है, packaged seed segment. Packaged seed segment वो भी कहाँ होता है, seed in packages in warehouse, यहाँ तक। And fourth point is distribution marketing segment.
तो चौथा स्टेज क्या है? डिस्ट्रीब्यूशन है, मार्केटिंग मार्केटिंग सेगमेंट। तो इसमें क्या होता है? Period during distributing and marketing. तो डिस्ट्रीब्यूटिंग और मार्केटिंग के टाइम का जो पीरियड होता है वो डिस्ट्रीब्यूशन या मार्केटिंग सेगमेंट के अंदर में आता है। तो इसमें क्या होता है? पैकेज्ड सीड इन ट्रांजिट और रिटेलर्स स्टोर हाउस यहाँ तक पहुँचते हैं। And last point is last segment on farm segment. On farm segment में क्या होता है? Period from purchase to planting of seed, यानी सीड को ख़रीदने और उसको प्लांटिंग करने तक का जो पीरियड होता है वो ऑन फार्म सेगमेंट कहलाता है। तो seed in on farm storage, ये रहा ऑन फार्म सेगमेंट। ये सा, ये जो पांच स्टेज हैं दोस्तों आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। इसमें सारे स्टेजेस के बारे में पूछ सकता है, जैसे period from physiological maturity to harvest is called as, तो आपका राइट आंसर हो सक हो जाएगा पोस्ट मैच्योरेशन या फिर प्री हार्वेस्ट सेगमेंट। अब चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। तो दोस्तों आज का ये स्लाइड है जो है इसमें दिया गया है test weight of various crops. तो दोस्तों थाउजेंड सीड्स जो होते हैं उसका जो वेट होता है वो टेस्ट वेट कहलाता है, और जो सीड इंडेक्स होता है वो हंड्रेड सीड्स का होता है। तो यहाँ पे हो सकता है इसमें कुछ मिक्सअप हो, तो देखते हैं। सबसे पहले राइस जो है इसका ट्वेंटी फाइव होता है टेस्ट वेट, बासमती राइस का होता है ट्वेंटी वन। ये सारे जो डिजिट दिए गए हैं ये ग्राम्स में दिए गए हैं। कितना ग्राम्स में, ये सारे ग्राम्स में दिए गए हुए हैं। तो बासमती राइस का इक्कीस ग्राम, राइस का पच्चीस gram, and wheat oat barley thirty to forty grams, cotton अरहर सत्तर से बहत्तर ग्राम्स, पी का जो होता है हंड्रेड ग्राम्स होता है, मेज का जो होता है वो two seventy eight grams, and soybean जो है फिफ्टी फाइव ग्राम्स। ऐसे करके सारा है, सब का सब है। तो आपको याद करना है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। यहाँ पे एक ज़्यादा इम्पोर्टेंट बनता है टोबैको। टोबैको में सीड रेट टेस्ट वेट कितना होता है? ढाई टू थ्री ग्राम। कितना? ढाई से तीन ग्राम टेस्ट वेट होता है टोबैको का। अब चलते हैं हम आज के अगले पन्ने पर, यानी अगले स्लाइड पर। इसमें हम बात करेंगे seed treating equipment. Seed treating equipment कौन-कौन से होते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमने सिर्फ नाम मेंशन किया है, आपको एक व्यू दे दे रहा हूँ, आप इसको नेट पे सर्च करके आप पढ़ सकते हैं, वरना मैं जब इसका पार्ट सेकंड बनाऊँगा तो वहाँ पे मैं सारी चीज़ों को मेंशन कर दूँगा।
ठीक है, अब चलते हैं, इसको थोड़ा डिस्क्राइब कर देता हूँ कि जो सीड ट्रीटिंग इक्विपमेंट होते हैं वो, जैसे पहला है डस्ट ट्रीटर, इसको Gustafson XL dry powder seed treater भी कहते हैं। दूसरा है स्लरी सीड ट्रीटर एंड तीसरा है पैनोजेन सीड ट्रीटर, चौथा है मिस्ट ओमैटिक सीड ट्रीटर। ये हो गए चार प्रकार के सीड ट्रीटिंग इक्विपमेंट। और भी टाइप्स होते हैं बट ये ज़्यादा यूज़ में लाए जाते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्लरी सीड ट्रीटर ऐसा कुछ होता है। ठीक है दोस्तों, आज का वीडियो बस यहीं तक। धन्यवाद। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा, लाइक कर दीजिए और हमारे Instagram पेज को फॉलो कर सकते हैं at the rate agrihindustan. ठीक है दोस्तों, बाय बाय।